नमस्कार, SPN9NEWS में आपका स्वागत है। congress नेता राहुल गांधी आजकल सुर्खियों में बने हुए हैं। दरअसल पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं और चुनाव से पहले राहुल गांधी के दौरे, राहुल गांधी की बातें और राहुल गांधी के जरिए किए कामों की चर्चा अब जन-जन तक पहुंच रही है। दरअसल आपको ये बता दें कि राहुल गांधी कई ऐसे कामों में लिप्त नजर आए जिसके बाद नायक से जननायक बन जाते हैं। कभी मजदूरों के साथ खाना खाते हुए नजर आए तो कभी, अ, यहाँ पर फर्नीचर मार्केट पहुंचकर वहाँ पर फर्नीचर बनाते हुए दिखाई दिए, कभी फूड डिलीवरी बॉय के साथ खाना खाते हुए दिखाई दिए, कभी दिल्ली यूनिवर्सिटी जाते हुए छात्र छात्राओं को संबोधित करते हुए नजर आए, कभी पुरानी दिल्ली जाकर चाट का लुत्फ उठाते हुए नजर आए। और फर्नीचर मार्केट की बात करें तो अब यहाँ पर एक बड़ा तोहफा यहाँ पर राहुल गांधी के जरिए स्कूल के बच्चों को दिया जा रहा है। दरअसल आपको बता दें कि congress नेता और वायनाड सांसद राहुल गांधी इस साल सितंबर में दिल्ली के एक फेमस फर्नीचर मार्केट में गए थे। उन्होंने वहां पर कुछ लकड़ी कारीगरों के साथ मिलकर मेज तैयार की थी। अब इस मेज को दिल्ली के स्कूल को दान किया गया है। दिल्ली congress अध्यक्ष arvinder singh lovely ने स्कूल में मैच को दिखाए जाने की जानकारी दी है। साथ ही उन्होंने कुछ तस्वीरों को भी शेयर किया है जिसमें congress नेता को मेज पर लगा फीता खोलते हुए देखा जा रहा है। congress की दिल्ली यूनिट के अध्यक्ष arvinder singh lovely ने राहुल गांधी और कीर्ति नगर फर्नीचर बाजार के कारीगरों के जरिए बनाई गई मेज को दिल्ली के एक स्कूल को दान में दे दिया है। राहुल गांधी के जरिए बनाए गए मेज को दिल्ली के कड़कड़डूमा स्थित दिव्यांगजनों से संबंधित प्रमीला बाई चौहान स्कूल के स्टूडेंट को दान किया गया है। एक बड़ा तोहफा राहुल गांधी के जरिए स्कूल के बच्चों को दिया जा रहा है और ये कहा जा रहा है ये राहुल गांधी का प्यार है और जिसके जरिए स्कूलों में इस मेज पर बैठते हुए बच्चे यहाँ पर पढ़ते हुए नजर आएंगे। अब बड़े काम राहुल करते हुए नजर आते हैं, जिस वजह से अब हर लोगों की पसंद राहुल गांधी बन गए हैं।